हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से जूनियर टेक्निकल एसोसिएट के पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। बेसिकली ये आपकी जूनियर इंजीनियर की पोजीशन देखने को मिलेगी जो कि बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट के लिए निकाली गई है। और यहाँ पे किसी भी टाइप का कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा, आपको टेंशन नहीं लेनी, फ्रेशर कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हैं, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप बिल्कुल एलिजिबल रहेंगे, इसको अप्लाई कर पाएंगे। विदाउट गेट स्कोर कार्ड आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, तो किसी भी टाइप का गेट स्कोर कार्ड भी यहाँ पे नहीं मांगा। अब बात करते हैं मेरे भाई एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, तो अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो आप एलिजिबल हैं, और यदि आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है बारहवीं के बाद तो भी इसको अप्लाई कर सकते हैं, और डिप्लोमा के बाद बी बी टेक किया है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। सैलरी बहुत ही गजब का देखने को मिलेगा, आप कितना सैलरी आपको मिलेगा वो मैं आपको आगे डिटेल में बताऊंगा और अप्लाई करके भी दिखाऊंगा। बेसिकली ये एक रिमाइंडर वीडियो यहाँ पर रहने वाला है क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक इसको अप्लाई नहीं किया है और ऐसी वैकेंसी बार बार नहीं आती, तो अप्लाई जरूर कर देना। इसका जो लास्ट डेट रहेगा यहाँ पे 20 सितंबर इसका लास्ट डेट रहने वाला है और ये डेट बहुत पास है मेरे भाई। इसी वीडियो के अंदर मैं आपको अप्लाई करके दिखा रहा हूँ, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक अच्छे से देखिएगा, जो स्टेप्स बता रहा हूँ उनको फॉलो करिएगा और वीडियो को लाइक कर देना, हमारा मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। टारगेट जो रखा है वीडियो के लाइक का वो आपका 1200 प्लस रहेगा, इतना लाइक करवा देने। और मेरे भाई अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर देना है। कमेंट बॉक्स में आप अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन को बता दीजिएगा। इससे क्या होगा कि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपको वही अपडेट दूंगा जो आपने मुझको कमेंट बॉक्स में बता रखा है। Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना, यहाँ पे आपको उन जॉब्स का अपडेट देखने को मिल जाता है जो कि अक्सर मैं यूट्यूब पे अपलोड नहीं कर पाता और यूट्यूब पे सारी जॉब्स का अपडेट देना पॉसिबल नहीं रहता, तो Telegram को भी जाके ज्वाइन कर लेना। लिंक मैंने आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे रखा है और डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने डायरेक्टली ऑफिशियली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया है, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो हम डायरेक्टली बात करेंगे उन्हीं पॉइंट के बारे में जो मैंने हाईलाइट कर रखे हैं। देखिए वैकेंसी रहेगी यहाँ पे north central railway, railway recruitment cell Prayagraj की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है और ये वैकेंसी ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए निकाली गई है, जिसमें आपके पद रहेंगे यहाँ पे जेटीए के जूनियर टेक्निकल एसोसिएट के पद आपको देखने को मिलेंगे। डिपार्टमेंट आपका वर्क्स का डेट देखने को मिल जाता है। यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर जारी कर दिया जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। और यहाँ पे जो आपका इंपॉर्टेंट डेट के बारे में बात करें तो इसका जो लास्ट डेट रहेगा अप्लाई करने का वो 20 सितंबर 2023 इसका लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाला है। तो जल्दी से इसको अप्लाई जरूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ यहाँ पे बात की जाए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, जैसे कि यहाँ पे आपको अप्लाई करने का तरीका रहेगा वो आपको ऑनलाइन अप्लाई करना पड़ेगा। अब ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है वो मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा इसी वीडियो के अंदर, तो वीडियो को अच्छे से पूरा देखिएगा।
बात की जाए यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में तो उन्होंने एक पूरा चार्ट मेंशन कर रखा है, जैसे कि कैटेगरी क्या रहेगा, नंबर ऑफ वैकेंसी क्या रहेगा, जो कि नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे डिवाइड कर दी है कैटेगरी वाइज, जैसे कि आपका U R, E W S, O B C, S C और एस टी कैंडिडेट के अकॉर्डिंग वैकेंसी को डिवाइड कर दी है। पोजीशन आपका रहेगा जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट का, सिविल डिपार्टमेंट के अंदर वैकेंसी निकाला गया है और यहाँ पे किसी भी टाइप का कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा, बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा कर रखा है सिविल में या फिर अगर आपने बीएससी कर रखा है सिविल में, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे अगर आपने सिविल इंजीनियरिंग आपका एज ए सब्जेक्ट है, आपकी जो आपके आपने बी बी टेक कर रखा है या फिर डिप्लोमा कर रखा है उसमें, तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। या फिर अगर आपने यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है सिविल में तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे बात की जाए आपकी जो परसेंटेज क्राइटेरिया है वो मेंशन कर दिए हैं, जैसे कि मिनिमम परसेंटेज आपके होने चाहिए। अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आपके साठ परसेंट यहाँ पे होने चाहिए डिप्लोमा में या फिर बी बी टेक में। और अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपके 55 परसेंट यहाँ पे होने चाहिए डिप्लोमा में या फिर बी बी टेक में। और अगर आप एस सी कैंडिडेट हैं तो आपका 50 परसेंट यहाँ पे होने चाहिए डिप्लोमा के अंदर या फिर बी बी टेक के अंदर। इसके अलावा बात की जाए यहाँ पे कि अगर आपके पास गेट स्कोर कार्ड है तो आपको एडवांटेज मिलेगा, और गेट स्कोर कार्ड अगर आपके पास है तो यहाँ पे 2017 से लेके 2022 तक का कोई भी गेट स्कोर कार्ड आपके पास है तो आप वहाँ पे लगा सकते हैं, आपको एडवांटेज मिलेगा। वैसे विदाउट गेट स्कोर कार्ड भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, मैंडेटरी नहीं है ये गेट स्कोर कार्ड, लेकिन अगर आपके पास है तो बहुत बढ़िया बात है। उसके बाद आपके पास बी बी टेक का जहाँ जो आपका क्वालिफिकेशन का मार्कशीट आपके पास होना चाहिए, डिप्लोमा का होना चाहिए, अगर आपने डिप्लोमा या फिर बी बी टेक का रखा है तो। उसके बाद यहाँ पे जो बच्चे यहाँ पे सेलेक्टेड होंगे उनको यहाँ पे इंटरव्यू के लिए ईमेल भेज दिया जाएगा, या फिर आपने जो मोबाइल नंबर डालेंगे आप जब अप्लाई करोगे वहाँ पे आपका एसएमएस आ जाएगा यहाँ पे जो आपके इंटरव्यू के लिए, जो कि यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है। इसके बाद बात की जाए यहाँ पे एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, तो एज रहेगा आपका अठारह साल से लेके थर्टी थ्री ईयर तक के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं, जो कि जनरल और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए रखा गया है। बाकी अगर आप कैटेगरी में आते हैं तो आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल का और एस सी कैंडिडेट को पाँच साल तक का एज रिलैक्सेशन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। इसके अलावा बात की जाए यहाँ पे कि सिलेक्शन कैसे होगा, देखिए जो सिलेक्शन यहाँ पे आपका होगा, सबसे पहले तो आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करना पड़ेगा, उसके हिसाब से यहाँ पे आपकी मेरिट बनेगी, then फिर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, फाइनली आपको यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जो आपका एप्लीकेशन फ़ीस रहेगा वो आपका सौ रुपये रहेगा। जैसे कि अगर आप यहाँ पे जनरल कैंडिडेट हैं या फिर अगर आप यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपको सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। वहीं अगर आप यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट हैं, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं या फिर एसएसटी कैंडिडेट हैं तो उनमें से किसी को भी एक रुपया पे नहीं करना, उनके लिए फॉर्म फ्री का देखने को मिलेगा। ईडब्ल्यूएस वालों के लिए ओबीसी कैंडिडेट को सौ रुपये पे करने पड़ेंगे और जनरल कैंडिडेट को सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। एंड यहाँ पे जो आपका सैलरी रहेगा वो आपका सिटी वाइज यहाँ पे सैलरी देखने को मिलेगा।
लेवल सिक्स का सैलरी रहेगा। अगर आपका सिलेक्शन यहाँ पे जेड क्लास सिटी में होता है तो पच्चीस हज़ार रुपये मिलेंगे आपको पर मंथ के। वाई क्लास सिटी में होता है यहाँ पे आपका सत्ताईस हज़ार रुपये रहेगा और एक्स क्लास सिटी में अगर आपका सिलेक्शन होता है तो तीस हज़ार रुपये पर मंथ के अकॉर्डिंग आपका सैलरी यहाँ पे मिलेगा। उसके अलावा यहाँ पे डेली अलाउंस आपको देखने को मिलेंगे, आपको लीव देखने को मिल जाती है कंपनी के अकॉर्डिंग जो भी रहता है। मेडिकल फैसिलिटी आपको मिल जाती है, ट्रेनिंग आपको यहाँ पे होने वाला है, लगभग दो या तीन महीने का ट्रेनिंग आपको मिलेगा। उसके अलावा अप्लाई करने के लिए यहाँ पे इन्होंने अप्लाई लिंक भी दे रखा है जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई भी कर सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है कि अप्लाई करने के लिए आपको ऑफिशियली वेबसाइट के थ्रू ही अप्लाई करना पड़ेगा। साथ ही साथ मैं आपको अब अप्लाई करके दिखा देता हूँ। अप्लाई करने के लिए हम चलते हैं डायरेक्टली ये ऑफिशियली वेबसाइट जो नोटिफिकेशन में मेंशन कर रखा है इस पर हम क्लिक कर देते हैं। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा टैब ओपन हो जाएगा जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। देखिए यहाँ पे मैंने आपको ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, या फिर आप हमारा Telegram चैनल चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पे भी आपको ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मैंने डायरेक्टली ओपन कर रखा है railway recruitment cell north central railway Prayagraj की ऑफिशियली वेबसाइट। आपको यहाँ पे आ जाना है और स्क्रॉल डाउन करना है। अगर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पे जो आपको वैकेंसी देखने को मिल जाएगी वो आपको मिलेगी नोटिफिकेशन वाले सेक्शन के अंदर, जो कि आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको दिखेगा। और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ये जो दे रखा है यहाँ पे कि ये वैकेंसी यहाँ पे एक्टिव रहेगी बीस सितंबर तक। और यहाँ पे जेटीए का पोस्ट आपका रहेगा जूनियर टेक्निकल एसोसिएट का। यहाँ पे क्लिक करके आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे click here for online form, यहाँ पे आपको कर देना है क्लिक अप्लाई करने के लिए। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये टैब ओपन हो जाएगा, कैंडिडेट मेन पोर्टल। यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है तो दो स्टेप में आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे जो भी बच्चा अप्लाई कर रहा है उसको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। जैसे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे वहाँ पे आपको एक कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन आईडी मिलेगा और पासवर्ड मिलेगा, उसका स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है, वैसे आपको मेल आईडी पे प्राप्त हो जाएगा। Then फिर क्या करना है, यहाँ पे आपको वो जो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन आईडी है, पासवर्ड है, यहाँ पे डालने के बाद और एक कैप्चा कोड डालने के बाद लॉगिन कर लेना है, बाकी फॉर्म को फिल कर लेना है। कैसे फिल करना है दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे हम रजिस्ट्रेशन करते हैं। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं आपके सामने ये टैब ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे इन्होंने सारी चीज़ें बता रखी है कि आपका जो कैंडिडेट अप्लाई कर रहा है उसका नाम यहाँ पे बॉक्स में आ जाएगा, कम्युनिटी कौन सी है वो आ जाएगा, रिलीजन कौन सा है वो आ जाएगा। अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो यस और नो में आंसर कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यस और नो में आंसर कर सकते हैं। आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है उसको डाल दीजिएगा, ईयर कौन सा है, मंथ कौन सा है, इसके बारे में डाल सकते हैं। एज यहाँ पे जो आपकी काउंट होगी उसके बारे में यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है।
उसके बाद आता है यहाँ पे मोबाइल नंबर, तो आप अपने एक्टिव मोबाइल नंबर डालिएगा, क्योंकि जब भी आपका सिलेक्शन होगा तो आपको एक एसएमएस प्राप्त होगा और आपकी ईमेल आईडी पे भी आपको एसएमएस प्राप्त होगा अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो। Then फिर यहाँ पे ईमेल आईडी का सेक्शन दे रखा है, तो आपको एक्टिव ईमेल आईडी डालनी है। जो भी ईमेल आईडी आप डेली यूज़ करते हैं वही ईमेल आईडी यहाँ पे डाल सकते हैं, कोई भी ईमेल आईडी डाल पाएंगे। और इसके बाद यहाँ पे रजिस्टर now का बटन है, इस पर आप रजिस्टर करेंगे। जैसे ही आप रजिस्टर करेंगे यहाँ पे तो आपके सामने यहाँ पे जो आपकी ईमेल आईडी है वहाँ पे आपको मिलेगा कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन नंबर और एक वहाँ पे आपको पासवर्ड मिलेगा। उसको यहाँ पे डालने के बाद और ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पे डालने के बाद आप इसको लॉगिन कर दीजिएगा। लॉगिन करने के बाद आपके सामने एक टैब ओपन होगा, वहाँ पे आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट वहाँ पे फिल करने पड़ेंगे। नॉर्मल सी प्रोसेस है। और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कुछ सवाल है, कुछ पूछना है, नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, या फिर आप मेरे को पर्सनली मैसेज कर सकते हैं। कहाँ पे? Telegram पे, LinkedIn पे, Instagram पे, Facebook पे, व्हाट्सअप पे। सारे लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, जाके ज्वाइन कर लेना। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना कि आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं। ऑल the very best, जय हिंद।